दोस्तों कहानी शुरू होती है एक छोटे से टाउन से जहांपर बहुत ये कम लोग रहते थे वहीं पर हम गर्ज, टेरी और नथन को देखते हैं जोके एक घर पनाजर रखे वे थे और वह गर उस टाउन के डॉक्टर हगिंस का था जो की बहुत ही अमी डॉक्टर था तो मुवी में आगे जाने से पहले मैं आपको बता दू कि उनमें से जब गर्ज येसा था जो की उस टाउन का नहीं था और उसका प्लान था डॉक्टर हगिंस का घर को लूटना टेरी की मा डॉक्टर हगिंस के घर पर काम करती थी और टेरी से ही उन लोगों को यह इंफ устрой मिली थी कि डॉक्टर हगिंस के पास में बहुत पैसा है और उनका एक लॉकर है, जिसमें बहुत सारे पैसे और जोयलरी हो सकते हैं तो इसलिए उन लोगों न गर्स के साथ में मिलकर हगेंस के घर को लूटने का प्लान बनाया था और गर्स ने पहले भी बहुत सारी रॉबरिस की होई थी और साथ ही वो उन दोनों से बहुती खतरनाक था तब ही वहाँ पर नेथन की गर्फरेंड मेरी आती है उसे आदे घंटे में काम पर जाना था तो इसलिए वो नथन से अपनी काल लेना आती है और वही कार थी जिसमें नथन रॉबरी करने आया था नथन न रॉबरी के बारे मेरी को कुछ नहीं बताया था और टेरी ने मेरी को कॉल करके वहाँ पर बुलाया था और तब जाकर मेरी को उनके प्लान के बारों पता चला था मेरी उनको चोरी करने के लगमना करती है पर वे लोग मेरी की पुई बात नहीं सुनते हैं डॉक्टर हगिन्स और उनकी वाइफ एलेन के घर से जाते ही वे लोग उनके घर के तरफ जाते हैं अब इसके बार में तिनों गेट से चलांग लगा कर घर के तरफ जाते हैं और गेट से चलांग लगाते टाइम टेरी के पेर में चोटा जाती है गस डॉक्टर का गलास तोड़ कर डॉर को खोलने वाला था लेकिन टेरी को पता था कि डॉर की चाबी एक गमले के नीचे रखी होती है तो इसलिए वे लोग चाबी का यूज़ करके दर्वासा खोल कर घर के अंदर चले जाते हैं टेरी को हगेंस के हर चोटी चोटी बात पता थी मतलब कि वो उनसे तोलपोत करीब तो था नतन कार की चाबी अपने साथ में ले गया था तो इसलिए मेरी को वहीं पर रुपकर उनका वेट करना पड़ता है और मेरी अपने बोस को कॉल करके बोल देती है कि उसे आने में एक गंटा लेट हो जाएगा फिर इस तरफ घर के अंदर वो तीनों तबाई मचा रहेते हैं जो भी कीमते सामन उन्हें दिख रहाता वे उसे अपने पास में रख रहेते हैं उपर से गस को एक लड़की का रूम दिखता है जहाँ पर छोटे बच्चों के खिलों ने एक डॉल हाउस था और वहीं पर गस को एक केट नाम की लड़की का फोटो भी दिखता है और टेरी सो से पता चलता है कि केट डॉक्टर हगिंग्स की बेटी थी जो की बहुत साल पहले मर चुकी है अब कीचन के फ्रीज में बच्चे की बनाई हुई एक डॉइंग लगी हुई थी जिसमें एक माबाप और एक बच्चे की डॉइंग थी और माबाप उस बच्चे को मार पीट रहे थे उसे डॉइंग के नीचे लिखा हुँ था ममी, डेड़ी, एंड केट मतलब की वो डॉइंग केट ने बनाई थी फिर इधर टेरी को बेस्मेंट पे वो लॉकर मिल जाता है और टेरी के बुलाने पर गस और नतन उस लॉकर को खोलने आते हैं लेकिन वहाँ जाकर गस देखता है कि वो लॉकर लेक्टिक लॉकर नहीं था और ऐसे कॉम्बिनेशन लॉकर उसे खोलने नहीं आते थे और तब नतन, डिल मशीन और हैमर से लॉकर को खोलने की कोशिश करता है लेकिन में उसे खोलने पाता है लॉकर वैसा के वैसा रहता है और तब वे लोग डिसाइट करते हैं कि डॉक्टर हगिंस के आने के बार में वे लोग उनको धमका कर उस लोकर का कोड पूचेंगे और तब तक वे लोग घर पर ही रुख कर टीवी पर कुछ वीडियो टैप्स लगा कर दिखना लगते हैं उन वीडियो टैप्स में अजीब अजीब तेरी के वीडियो थे हैं लेकिन वे लोग उनको कोई ध्यान नहीं देते हैं मेरी बार घून बजाकर नतन को पुकार रही थी तो इसलिए नतन उसे घर के अंदर ले आता है गर में आने के बार में नतन मेरी का फोन अपने पास में रख लेता है और वो उसके साथ में रोमांस करने लगता है यहाँ पर टैरी को नतन और मेरी को साथ में देखकर बहुत ही बुरा फिल हो रहा था और ऐसा क्यों था यह आपको आगे पता चलेगा इदर मेरी नतन को बताती है कि वो प्रेगनेंट है और इसलिए अब तो नतन के लिए ये रोबरी करना और भी ज़्यादा इंपोर्टन था क्योंकि अब उसके उपर बेबी की रिस्पोंसिबिटी भी आ चुकी थी फिर अब वहाँ पर डॉक्टर हगिन्स अपनी वाइफ एलन के साथ में आ चुके थे और उनके घर में गुषने से पहले ही वे तीनों अपने फेस को मासके से कवर कर लेते हैं नतन मेरी को भी मासक पेना देता है ताकि घर के ओनर्स उन्हें नहीं पेचान सके फिर इसके बार में हगिन्स और एलन के घर में गुषते ही गज, नतन और टेरी उनको अपने कबजे में ले लेते हैं लेकिन इस हंगामे के दोरान एलन के हाथ में चोटा जाती है हगिन्स उनसे रिक्वेस्ट करता है कि उन्हें जो चाहिए वे लोग वो चीज यहां से ले जा सकते हैं लेकिन उससे पहले वे लोग एलन के चोट पर उसे मेडिसिन लगाने दें मेरी बेकार में इस रोबरी का हिस्सा बन चुकी थी और वो किसी को तकलिफ में भी नहीं देख सकती थी तो इसलिए वो एलन के जख्मों पर बेंड़ेज लगा देती है और बेंड़ेज लगाते टाइम हगिन्स मेरी के हाथ पर बनेवे टेटू को देख लेता है जिसमें उसका नाम लिखावाता और उससे खिन्स को पता चल जाता है वो जगह बहुत है चोटी थी तो इसलिए हगिन्स महां के सबी लोगों को जानता था बस वो गर्स को नहीं जानता था और फिर इसके बद हगिन्स उन्हें अपना क्रेडि lattice काड दे देتा है और केचेन में रखे कुछ पेसे भी देता है लेकिन वो बस 300 डॉलरी थे जिससे कि उन्हें बहुत गुस्टा आता है नतन और गज हगिन्स और लोकर का कोड़ पुछते है लेकिन हगिन्स उन्हें साफ मना कर देता है कि उसके पास में ऐसा कोई भी लोकर नहीं है तो इसलिए भी लोग SI और एलन को बेस्मेंट पे लेकर जाते हैं जहां पर वो लोकर था वो उसे लोकर के सामने बेटा देते हैं और उसका कोड़ पूछते है यह पर एलन बार बार हगिन्स को मना कर रही थी कि वो उन्हें लोकर का कोड नहीं बताए तब गस और नतन को यकिन होना लगता है कि लोकर में बहुत सारे पेस रखे होंगे हगिन्स भी उन्हें दमकी दे रहा था कि सही टाइम पर वे लोग अपने घर पर चले जाए नहीं तो उनके साथ में बहुत ही बुरा होगा एलन भी उनसे यह के रही थी कि जब वो छोटे थे अगर तब उन्हें बुरी तरीके से पिटा जाता तो वे लोग सुदर जाते हैं और बढ़े होकर चोड नहीं बनते हैं पर नतन और गर्स यह बात नहीं मानने वाले थे उन्होंने डिसाइट कर लिया था कि वे लोकर को खोल करी जाएंगे नतन हगिन्स को स्लैप भी करता है लेकिन हगिन्स उस लोकर का कोड नहीं बता रहा था फिर गर्स सिगरेट से एलन का फेस जलाने वाला था लेकिन नतन उसे ऐसा करने से रोकता है और तब गर्स नतन को चाकू देता है एलन के कॉणली काटने के लिए ताकि हगिन्स उसे कोड बता दे मेरी अब इन सब में एनोल नहीं होना चाहती थी तो इसलिए वो बेस्मेंट से उपर के रूम के तरफ पुलिस को फोन करने के लिए चलिया आती है तब गर्स मेरी के पीछे जाकर उसे जान से मारने की धमकी देता है साथी वो फोन का कनेक्शन भी काट देता है और उसके हाथ बांद कर उसे बेस्मेंट पर ले आता है यहाँ पर गस उपर रूम में मेरी को धमका रहा था तब हगिंस ने नथन के दिमाग में ये बट डाल दी थी कि गस इन सभी लोगों को बुरे काम में फसा रहा है वे लोग ऐसे नहीं है और उन्हें अपने फैमिली के बारे में सोचना चाहिए तब उन्हें भी पता चल चुका था कि हगिंस ने उन सभी लोगों को पेचान लिया था तो इसलिए सभी अपने मास्क उतार देते हैं फिर अब गस के कहने पर नथन हगिंस को एलन का एक फिंगर काटने की धमकी देता है तब हगिंस नेतन को समझा रहाता कि उससे मेरी और अपने होने वाले बच्चे के बारे में सोच का इस बुरे काम को छोड़ देना चाहिए पर इन सभी बातों से गस इरिटेट हो रहाता तो इसलिए वो नेतन के उपर गन को पॉइंट कर देता है और कहता है कि अगर नेतन उसके मुतबिक काम नहीं करेगा तो गस उसे शूट कर देगा अब नेतन को भी समझ में आ चुका था कि पेसो के लिए गस किसी भी हद तक जा सकता है और किसी का भी मडर कर सकता है और किसी के भी भरोसे के लाइक नहीं है तो इसलिए नथन गस के हिसाब से काम करने के लिए उसे मारा कर देता है तब गस का गुसा और भी ज़ादा बढ़ जाता है वो फिर से अपनी गन को नथन के उपर पॉइंट कर देता है जिससे की मजबूरी में नथन हगिन्स को एलन के फिंगर काटने की धम की देता है फिर भी हगिन्स लोकर का कोड नहीं बता रहा था तो इसलिए नथन चाकू से गस के उपर हमला कर देता है और तब दोनों के बीच में जगड़ा शुरू हो जाता है और इसे चक्कर में चाकू नथन के पेट में घुश जाता है नथन दर्द के मारे तड़ा परा था लेकिन गस को उससे कोई फरक नहीं पड़ा था और अब पूरा कंट्रोल गस के हाथ में था और गस अब नथन की हल्प तभी करेगा जब उस से लोकर का कोड मिलेगा इन सभी लोगों की पीछ में टेरी कुछ भी नहीं कर रहा था वो बस कोने में खड़ा होकर सभी लोगों को देख रहा था फिर अब हगिन्स गस को लोकर का कोड देता है लेकिन उसने गस को गलत कोड बता रहा था क्योंकि जब गस लोकर खोलने में बिजी होगा तब मेरी याफी टेरी आकर उसका हाथ खोल देंगे पर ऐसा नहीं हो पता है उपर से गलत कोड मिलने की वज़े से गस और भी ज़्यादा गुस्ता हो जाता है और उचेंसो को एलन का हाथ काटने के लिए उठा लेता है उसी सामें मेरी एक हैमर उठा कर गस का सर पर मारती है जिससे की गस का सर पुरी तरके से फट जाता है और उसकी वही पर मौत हो जाती है फिर इसके बार मेरी हगिन्स के हाथ को खोल देती है और नतन के लिए हेल्प मागती है लेकिन हगिन्स और एलन अपने में लगे वे थे मेरी के बहुत कहने पर हगिन्स नतन को उपर के रूम तक लाने को कहता है लेकिन हगिन्स नगस की गन और घर की चाबी अपने पास में रख ली थी फिर इसके बद मेरी को कहता है कि वो नतन का इलाज जरूर करेगा और ambulance को बुला कर hospital भी लेकर जाएगा लेकिन इस से पहले अभी Nathan का blood रोकना बहुत ज़रूरी है Mary और Terry Nathan को उठा कर Huggins के operation room में लेकर आते हैं और उस समय Huggins गर के सब बोर्स को बंद कर जाता है फिर और Nathan के pets है उसे बिना anesthesia दिये हुए चाकू निकालता है चाहिए थी उन दोनों के साथ में एलन भी बाहर आ जाती है Huggins ने एलन को एक injection का box दिया था ताकि वो उस injection को Terry के पेरपल लगा सके चुकि गेट से चलंग लगाते टाइम उसको मोच आई हुई थी इधर Mary Nathan को लेकर परशान थी और तब Terry उसके पास में आता है और ऐसा करते समय वो उसे किस भी करता है तब Mary Terry के ओपर गुस्ता होती है और यहाँ पर Mary की बातों समय पता चलता है कि Mary की एक बहन भी थी जो कि Terry की girlfriend थी एक दिन Terry और Jane के बीच में कुछ जगड़ा हुआ और Terry जेन को रोड़ के उपर अकिला छोड़ कर चला गया तब इससे जेन मिसिंग है और Mary जेन के गयाब होने का जिम्मदार Terry को ही मानती है उपर से Terry की वज़े से वे लोग वहाँ पर फसे हुए है चुकि रोबरी का प्लान Terry का ही था और Terry ने नतन को बचाने की कोशिच भी नहीं की थी Mary पिल्कुल अपनी बेहन जेन की तरह दिखाई देती थी तो इसलिए Terry मेरी से भी प्यार करता था और इसे वज़े से Mary और नतन जो प्रोमाच्स कर रहे थे तो Terry को बुरा फिलो रहा था फिर अब Mary हौल में उसे इंजेक्शन के बॉक्स को देखकर उसे उठा लेते है लेकिन उस बॉक्स को खूल पाती उससे पहले एलन वहापर आकर Mary से उस बॉक्स को चीन लेती है और हो उसके साथ में बहुती बुरा ब्याव करती है मेरी फिर हगिंस के पास में जाती है नथन को देखने के लिए लेकिन अंदर जाने के बाद मेरी देखती है कि नथन कोई मुमेंट नहीं कर रहा है फिर एम्बूलेंस के बार में पूछने पर हगिंस उसे कहता है कि एम्बूलेंस जल्दी आ रही है और मेरी को तसलिए देने के लिए एक बार और एंबुलेंस को कॉल करने के लिए जाता है तब मेरी नथन को टच करके चेक करती है और मेरी को पता चलता है कि नथन मर चुका है और उपर से नथन के पॉकेट मेरी को अपना फोन भी नहीं मिलता है मतलब कि हगिंस ने मेरी का फोन अपने पास में रख लिया था मेरी बाहर जाकर देखती है कि हगिंस एंबुलेंस को बलाने का नाटक कर रहा है क्योंकि फोन लाइन तो पहले ही गसने कार दी थी और अब जाकर मेरी को समझ में आता है कि वो कहां पर फस चुकी है मेरी को टेंशन में देखकर हगिन्स उसे ब कुछ मेडिसिंस ओफर करता है लेकिन मेरी उन मेडिसिंस को नहीं लेती है मेरी रूम से भा निकल कर देखती है कि टेरी एलन का फेवरेट बन चुका है और एलन कोई इंजेक्शन टेरी की कमर में लगा रही थी अब मेरी को किसी भी कीमत पर वहाँ से निकलना था तो इसलिए मेरी मेंडोर को चेक कर निकल जाती है जो कि पुरी तरीके से लॉक था और अचानक वहाँ पर एलन आ जाती है जो कि मेरी को केट समझकर एक थपल मारती है और उसके साथ में बहुत बुरी तरीके से भीयव करती है जिससे कि हमें समझ में आ चुका था कि एलन और हगिन्स अपनी बेटी केट के साथ में कितनी बुरी तरीके से भीयव करते थे और अब जाकर केट की बनाई हुई उस ड्रोइंग का खुलासा हुआ था कि आकिर केट ने इस तरीके की ड्रोइंग क्यों बनाई और शायद हगिंस और एलन के इस अबियूसिव नेचर के वज़े से केट की मौत हो गई उसी समय महाँ पर हगिंस आता है और एलन के बहएवर के वज़े से वो मेरी से माफी माँगता है और उसे बताता है कि केट की मौत की बात से एलन की दिमागी हरत कुछ ठीक नहीं है फिर जब हगिंस और एलन तेरी और मेरी के लिए कीचन में चाय बनाने के लिए जाते हैं तब मेरी तेरी से माँसे बागने की बाते कहती है लेकिन टेरी के दिमाब में कुछ सूच नहीं रहा था उपर से टेरी के पास में मेरी को फोन भी नहीं मिलता है क्योंकि एलन ने टेरी से उसका फोन ले लिया था मेरी टेरी को को समझा पाती उससे पहले हगिंस और एलन दोनों के लिए चाय लेकर आ जाते हैं लेकिन वो उनकी दियों किसी भी चीज़ को नहीं खाती है उन नहीं वो टेरी को खाने देती है फिर घर के बार जाने के लिए मेरी सिगरेट पीना का बहाना करती है लेकिन हगिन्स और एलन उसे इसमोग करने के बार नहीं जाने देते हैं और वहीं पर बेट कर उसे ambulance का वेट करने को कहते हैं Huggins मेरी को उसकी बेटी Kate के कप्ले दिखाता है और Kate के फोटो में हम देख पाते हैं कि उसके परेडीसेबल है और उस चली भी नहीं पाती है अब Huggins मेरी को एक स्क्रेप बुक दिखाता है जिसमें उस टाउन से गयागबुएं सभी मिसिंग लड़कियों की फोटो थी और उनमें से एक फोटो मेरी की मिसिंग बेन जैन की भी थी तो अब उन मिसिंग लड़कियों से हगिंस और एलन का क्या रिष्टा था यह हमें आगे पता चलेगा यहाँ पर उनकी इन बातों से मेरी घुसा हो चुकी थी और उसे पता चल चुका था कि हगिंस जान बूच कर उससे घर से बाहर नहीं जाने दे रहा है तो इसलिए मेरी एक चाकू उठा कर उन्हें दरवाजा खुलने के लिए धमकाती है लेकिन हगिंस मेरी को अपने बातों में फसा कर उससे चाकू छीन लेता है और उससे घसीट कर एक अलमारी में बंद कर जाता है फिर इसके बार में हगिंस टेरी से कहता है कि वो मेरी के उपर नज़र रखे और वो एलन को लेकर उपर बेट्रूम में चला जाता है यहाँ पर मेरी टेरी को समझा रही थी कि उसे अलमारी से बाहर निकाले लेकिन टेरी ये मानने को राजी नहीं था कि हगिंस और एलन इतने बुरे इंसान हो सकते है तब मेरी टेरी को उसी की भाशा में इमोशनल ब्लेकमिल करने लगती है और वो से उसकी सिस्टर जेन के बार में बताती है यहाँ पर हम देखने हैं कि टेरी की कमर के नीचे की बॉड़ी धीरे-धीरे प्रेलाइस हो रही थी तो इसलिए मेरी की बातों में आकर किसी दर टेरी चेन से उठकर मेरी को अलमानी से बहाँ निकालता है जिसके बार मेरी टेरी को वहीं पर रुकने का बोलकर बार निकलने का रास्ता डूढने के लिए उपर रूम के तरफ जाती है फिर मेरी की बातों को ध्यान में रखकर टेरी उपर ओपरेशन रूम में नथन को देखने के लजाता है जहाँ पर उसे नथन के डेट बोड़ी दिखाई देती है उपर से उसे मेरी भी कहीं पर नज़र नहीं आ रही थी तो इसलिए उसे ऐसा लगने लगता है कि मेरी उसे अकेला छोड़कर चली गई है दूसी तरफ एलन को मेरी पर बहुती गुस्ता आ रहा था वो हगन से मेरी को पनिश्मेंट देने के बात केती है और इस बात पर हगन से भी राज़ी हो जाता है दूसी तरफ टेरी मेरी को डूण रहा था और उसे मेरी केट कर रूम में मिलती है जहाँ पर मेरी कपलों को का देकर बेट से नीचे किरा देती है और तब टेरी की बोड़ी धिरे-धिरे प्रेलाइस होने लगती है जिसके कारण वो खुछ से उड़ भी नहीं पा रहा था फिर अचानक एलन और हगिंस पूरे घर में कोई गेस को लिख कर देता है जिससे की टेरी और मेरी को सांस लेने लगाता तो उन दोनों को गेस को कोई फरक नहीं पड़ता है और दोनों मेरी को बेल्ड से पीट रहते हैं किसी तरफ मेरी एक चाको को अपने हाथ में अपने सेफटी के लिए ले लेती है और थोड़ी हिमत करके मेरी एक गमला एलन की तरफ उठा कर मारती है जिससे की उसक इसमें मेरी देखती है कि हगिन्स टेरी को अपने साथ में दूसर रूप में लेकर चला गया है तो इसलिए मेरी भी एलन को लेकर किचन में चली आती है और वहां पर उसे बान देती है हगिन्स किचन में घुज गया था और मेरी का गला दबा कर उसे जान से मारने की कोशिश क और किसी तरह मेरी हगिंस की फिंगर पर कट करके अपने आपको बचा लेती है। मेरी चाकू को एलन के गले पर रखकर हगिंस को धमकी देती है कि अगर उसने घर की चाबिया और टेरी को उसके पास नहीं बेजा तो वो एलन को जान से मान डालेगी और डर के मान हगिंस भी इस डील को मान लेता है और उस चाबिया टेरी को दे देता है लेकिन उन टेरी को कुछ बाते भी कह रहा था फिर इसके बद में मेरी भी किचन से निकल कर टेरी के पास में जाती है और उसे गेरेज के डूर के चाबिया टेरी के पॉकेट से मिल जाती है जिसके बार में गेरेज का दर्वाज़ा खोल कर और टेरी को अपने साथ में लेकर उसे कार के बेक सेट में डाल देती है देरे देरे मेरी की बॉड़ी भी परलाइस होने लेगी थी क्योंकि एलन न उसे परलाइस करने वाला इंजेक्शन दिया था लेकिन फिर भी मेरी हिम्मत करके उस कार को स्टार्ट कर लेती है अचानक मेरी देखती है कि हगिन्स और एलन कार के सामने खड़े है तो मेरी उनको उपर से कार चला कर ले जाना वाली थी लेकिन वो ऐसा करती उससे पहले टेरी मेरी को शूट कर देता है उपर से injection की वजह से मेरी की पुरी बॉडी प्रैलाइस हो जाती है और बस हगिंस और ऐलन की बातार सुनते रहती है तेरी एन हगिंस की बात मानकर मेरी को गोली मारी थी तो इसलिए हगिंस और ऐलन तेरी को एक प्राइस देने का डिसाइड करते है abbiamo और वो प्राइस था मेरी की मिसिंग सिस्टर जेन जो कि उसी लोकर के पीछे बने एक सिकरेट्रों में बन थी और यहीं पर मूवी का सबसे बला राज रिवील होता है असल में हगिंस और एलन दोने के अब्यूजी पैरेंट्स थे जिसका पता हमें केट की ड्रोइंग से तो लगे चुका था उपर से दोनों ने वहीं इंजेक्शन से केट को प्रेलेस बना देता ताकि वो कभी भी उनका छोड़कर न जाए लेकिन जब एक दिन केट की मौत हुई तो एलन की दिमागी हालत बिगड़ गई वो तब से हगिन्स टाउन के लड़कियों को किडनेप करके अपने घर में केट करकर रखता था लेकिन उन में से कोई भी लड़की केट के जैसी नहीं थी तो इसलिए वो सब भी लड़कियों को मार देते थे जब उन्हें फाइनल जेन मिली तो उसे उन लोगों ने अपने पास में हमेशा के लिए केट करकर रखा चूंकि वो बिलकुल केट के जैसी थी और उन दोनों की ही वज़े से टाउन में इतने सारी लड़कें मिसिंग हो रही थी हगिंस और एलन भी इसी वज़े से उनको लॉकर का कोड नहीं बता रहे थे टेरी पहले से ही जेन को पाने के लिए कुछ भी कर सकता था तो इसलिए जेन के लिए उसने हगिंस के उसारी बाते मानी जो भी उन लोगों ने टेरी से कहा फिर इसके बाद में टेरी को भी हगिन्स और एलन उसी लोकर रूमे जेन के साथ में बंद कर देते हैं टेरी भी जेन के साथ में खुश था बले ही वो हमेशा के लिए हगिन्स और एलन के पिंजरे में कैदो मेरी है सब कुछ अपनी आगों से देख रही थी लेकिन वो कुछ भी नहीं कर पाती है क्योंकि वो परिलाइस थी फिर अगले दिन हम टेरी की माँ जून को देखते हैं जोकि हगिन्स और एलन के गर पे काम करने आई थी वो टेरी के मिसिंग होने से बहुत परिशान थी लेकिन उन्हें नहीं पता था कि टेरी हगिन्स और एलन की कैद में है हगिन्स और एलन जून को कमफर्ट करते हैं और उसके साथ वो बहुत अच्छे से ब्याव करते हैं जून को उनके उपर जरा भी शक नहीं होता है और वहाँ से चली आती है। जून का जाने के बाद में हम देखते हैं कि हगिन्स और एलन किसी के डेट बोड़ी को अपने वेजीटेबल गार्डन में दफना रहे थे। और ये बोड़ी ज़रूर मेरी क्यों होगी। क्योंकि जैन उनकी बेटी बन गई थी और टेरी उनका धामाद और इस तरीके से उन्हें जो डॉल हाउस वाली फैमली चाहिए थी वो उन्हें मिल चुकी थी। पुले टाउन के सामने वे लोग एक नॉर्मल ओल्ड कपल थे हैं जिनके उपर किसी को भी शक नहीं होता था और यहीं पर ये मूवी एंड हो जाती है।